The next day, अगले दिन, when the minister went to bed, जब मिनिस्टर सोने के लिए गया, ही थॉट, उसने सोचा, ah at last I will have some peace, आखिरकार मुझे कुछ पीस यानी कि अमन से, सुकून से रहने अब मुझे मिलेगा। Tomorrow when I get up I will listen to the sweet sounds of birds, कल जब मैं नींद से जागूंगा, उठूंगा, तो मुझे परिंदों की मीठी मीठी आवाज़ें सुने आएगी। How nice it will be, कितना अच्छा होगा। बट द नेक्स्ट मॉर्निंग, लेकिन अगली सुबह क्या हुआ? The minister woke up with the sound of tong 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 tock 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 कर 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 अगेन, यानी कि दूसरे दिन फिर उसको वही टोंग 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 लोहे की जो है आवाज़ आई। उसके बाद टॉक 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 छोटे हैमर की आवाज़ आई और कर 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 यानी कि वो जो आरी थी उसकी आवाज़ आई। ही गेट अनॉयड, अनॉयड यानी कि वो बहुत परेशान हो गया, उकता गया। ही कॉल्ड हिज सर्वेंट्स, उसने अपने सर्वेंट्स को बुलाया, नौकरों को बुलाया। Go and see who is making all that noise, जाओ और देखो ये इतना शोर कौन कर रहा है। After some time the servants came back, कुछ देर बाद सर्वेंट्स जो थे नौकर वो वापस आए। They had some news for the minister, उनके पास मिनिस्टर के लिए एक न्यूज़ थी, खबर थी। The carpenter and the blacksmith had moved their houses, carpenter और जो ब्लैक स्मिथ था दोनों ने अपने घर बदल दिए थे। The blacksmith had moved to the carpenter's house and the carpenter had moved to the blacksmith's house. तो दोनों बदल के घर दूसरी जगह नहीं गए थे। ब्लैक स्मिथ मूव होके कारपेंटर के घर में रह गया था, कारपेंटर घर खाली करके ब्लैक स्मिथ के घर में जाकर रह गया था। The blacksmith and the carpenter carried on their work in their houses day and night. उसके बाद ब्लैक स्मिथ और कारपेंटर दोनों भी अपने घर में अपना अपना काम दोनों ने जारी रखा। तो ये बहुत ही अच्छी कहानी हमने।